एक ननकड़ा विरामबाद आपनू स्वागत चे तरेच आज ती उजिवन कम्णी नो आईपियो शरू थाई रहो चे कम्पनी आईपियो द्वारा आट सोने पिंचो तेर थी आट सोने ब्यासी करोड रुपया भिगा करवानी योचना बनावी रही चे आईपियो पर वदू अपनी साथे जोड़ा ही रहा चे कम्णी ना एमडी अने सीओ अमिद घोष समिद घोष समीजी स्वागत है आपका जबकि हम जानते हैं कि एक स्मॉल बैंकिंग लाइसंस आपको मिला हुआ है और आप आईपियो लेके आ रहे हैं क्या खास वज़ है यह जो हमें का शेर होलिंग मिजॉरिटी डुमेस्टिक होना है उसके लिए हम लोग यह आईपियो अपी कर रहे हैं और उसके साथ जो अडिशनल फंड्स हमें जो मिलेगा वो स्मॉल फिनेंस बैंक का ट्रांजिशन के लिए हम क्योंकि हमें बहुत इंवेस्ट करना पड़ेगा फोर ट ट्रेनिंग एट्स एट्रा एंड फॉर चैनल्स एनों के लिए जो हमें एडिशनल फंड्स चाहिए है और चार-पांच साल हमें यह स्मॉल फिनेंस बैंक चलाने के लिए यह हमें कैपिल रेस हम कर रहे हैं और डुमेस्टिक ओनर्शिप बढ़ाने के लिए तो कौन अपना स्टेक बेच रहा है अभी अभी हमारे जो आगे जो पहले से जो अर्ली इंवेस्टर्स जो थे कुछ-कुछ जो हैं उसका जो छोटा-छोटा ओनिशिप था यूनाइटर्स विल्फिंसन ऐसा जो इंवेस्टर्स थे फोरें इंवेस्टर्स वो पूरा क्यूंकि हमें चाहिए हमारे ओनर्शिप 49% से कमती फॉरें डॉमेस्टिक ओनर्शिप होना चाहिए थोड़ा आपके business के बारे में बताईया क्योंकि viewers जाना चाहेंगे किसके segment में आपका business फैला हुआ है और कौन से कौन से शहर में यह हम यह उजीवन is most widely spread हम 24 राज्य में कान करते हैं और union territories में microfinance institutions जो है आठ जो license मिला है provisional हम उजीवन has the widest geographical reach और RBI जो mandate हम लोगों को दिया है यह small finance bank is to provide financial service जो unbanked हैं और जो underbanked हैं सिर्फ उसके लिए और हमें already 30 लाख customer करीब group lending का under में हम microfinance का काम किये हैं वो हमारे customers already हैं और बात बाकी जो है हम लोग जो जहां increased business हम देख रहे हैं बढ़ जाएगा वो हुआ micro SME and small business sector के लिए जहां हम लोग यह government affordable housing का बहुत demand है यह सेग्मेंट का customers के साथ वो segment में हम लोग लोन देंगे affordable housing और सबसे बड़ा benefit small finance bank का है that is हम लोग को we can offer them safe place to save क्यूंकि हम लोग देखे हैं जो यह segment के लोग होते हैं वो वो bank account उनका है लेकिन अपना savings वो unorganized sector में करते हैं और हर साल कुछ न कुछ इन लोग का नुकसान आ जाता है क्योंकि यह unorganized sector का बहुत ही highly high risk investment में चला जाते हैं जह वी सीन इन लास्ट few years in the east शारदा और Rose Valley ऐसा जो organizations है वहां सब लोग का savings gets wiped out तो वो जगह में हम उन लोग को organized bank saving का route दे सकते हैं where they can save safely लेकिन आप जानते हैं कि already इतनी banks इंडिया में है small bank license इतनी सारी companies को दिये गए है payment banks भी आ रहे हैं तो इसमें जो सेग्मेंट है जो हम जो सेग्मेंट में हम लोग काम करेंगे unserved and underserved यह सेग्में में banks अभी पूरा सर्व नहीं करते हैं यहां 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 यह यहां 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 करते हैं यहां market is the huge market because our population over 600 million people where you know we are talking about micro entrepreneurs, salaried workers, marginal farmers इन्नों का अभी organized financial service ते कोई service जादा सा नहीं मिलता है so it's a big opportunity for small finance banks and payment banks to serve this segment ओके और आने वाले दिनों में ये कितने आप रुपए इसमें से एकटा करने की प्लान कर रहे हैं और किस तरह से इसका use करेंगे ये हम हमारे quite we have a plan business plan which is पहला दो साल तो हम लोग को transition करना पड़ेगा bank में उसके बाद we'll have fairly substantial growth in the business which will establish us as one of the major players in this segment ओके और ये कब तक bank transform हो पाएगी और कब तक और कहा कहा वेलेबल हो पाएगी हम लोग तो चोबिस state और union territories में काम करते हैं हमारे bank in all these states we will be operating और RBI ने हम लोग को 18 महिना time दिया है तो we are planning to start in the first quarter of calendar quarter of 2017 and January महिना से हम लोग काम शुरू करेंगे और by end of March will be fully operational across India और ये जनकारी देने के लिए और ये जनकारी देने के लिए पारते उजरिते आपने जाने ही रहाचे बद्धा नवा IPOs आवी राचन कासकरने microfinance companies हावे जे बैंक लाइसेंस मेरवेल companies हावे जे IPO लिस्ट करी रहेचे साथी बहला आपने जो बात करिये तो I think I would like to talk about the management quality Mr. Ghosh जे अमड़ा interview अपता था I think MNी जे पेडिग्री जुए तो he's a MBA Wharton graduate plus MNी पासे 24 वरस नो experience चे मने चिटी बैंक मा काम करियू चे HGC बैंक मा as a retail head तरीके काम करियू चे 10 वरस पेला आपने फाइंड करी चे I think I believe he has a strategy as a mission in place चौकस पने आपने जुए तो I think recent Equitas नो जे IPO आवे हो जे बहुत सक्सेस्फुल रहे हो एनी जोड़े भी जो आपने जो आपने सर्कामी करी है तो गणो खरो business model चे The only big difference is I think Ujivan नो जे future नो जे target चे low cost affordable housing segment चे versus Equitas मा पढ़े जोई है के लोको ने used commercial vehicles मा भी focus करू चे अने बने ने small banking licenses मढ़े चे But I think geographical spread जोई है तो एमा Ujivan definitely has an upper hand I think I think 4 वी states मा अलड़ी इलोको नी कामगिरी चे जोई तियां थी इलोको कामगिरी scale करवानी चे अने I think जे small banking finance नो जे deposit base चे which is always a challenge कांके इलोको ने direct competition आऊ से with the other public sector banks जे रूरल segment मा होई चे But I believe के I think with the geographical spread एमा इलोको ने चौकस पने एक सारो फाइद हो था से and again I think जे री ते valuations नी भी जो वात करू तो OG1 is available at 1.4 times price to book जे I think जे रे Equitas launch कर लो which was at 1.7 times price to book तो I think एक advantage Equitas ने आपया चे with good geographical spread, excellent management quality and a very strong business model I think जे चौकस पने आप्डाने I.P.O. ने अंदर एक सारू listing gain भी थासे and I believe के I think जे लॉंग-term investors चे they should focus more on थी चामड़ी चे for a 2-3 year horizon and yes, I think initially आपने जाने चे return ratios because of the banking change and the transition जे थासे and my effect थासे पन तियार बाद I think पच्छो जे ROE नी जे आपने वात करी चे return on assets about 3% will come up ROE जे जाने चे के सुदर आऊ से and I think जे cost of funding जे जे आजनी तारिक मा बाहर टकानी आसपास चाली रहो चे cost of borrowing for UJ1 should come down to somewhere around 8.5 to 9% जेना कारंट सर्ट जे branch expansion जे overhead cost जे mitigate जासे so we are very confident on this business model I think बहुँ इंट्रेस्टिं स्पेस जे and जो भी AUM जो ये ताप 5,000 करोनी आसपास जे which can easily more than double over the next 3 to 4 years दावल आप अपना client ने के रहे है आवदा IPOs पर follow करवानी के रोकाण करवानी सला आपो चो Definitely बिजिकली selective रहे है कोई attractive IPO होई तो definitely recommend करता होई जीवन नो सवाल छे मारा क्याल थी ये IPO माटे अमारो एक रीटिंग छे बिजिकली सब्सक्राइब नूरे से काणके सारू IPO देखाई चे तो मारा क्याल थी ये सारू देखाई चे तो मारा क्याल थी मारा क्याल थी ये मारे लिस्टिंग इन माटे भी इवन तम्हें तम्हें आप्लाइ करी सको चो आस ही वाई थाय रोकेर भी बिजिकली अमने वो गमें चे कंपेरेटरी ली यूनो बिजनेस मोडल जे चे वादू सारू चाने जे रितनो रिस्पोंस चे कंपनी में मारा क्याल थी अगें यूनो इट वुड सी गुड लिस्टिंग इन तो बनने माटे विजिकली सब्सक्राइब नो एक कॉल रेसे मारा धर्व थी थाये टोक्यार राने उजिवन बनने पर धवलना बाईकोल आवी राशे त्लेकिन तमें रोकान करी शकोशो नेत्यरेज करसो तो लिस्टिंग गेन पर मड़ी रहशे ने पार्थी पर खासा बुलिशे उजिवन पर लेए न अनोकडो विरामने त्यार बाद आदा विजा स ये खास बने पर खास बने पर खास बने हैं